हर्ष जमीन पर गिरी हुई तारा को उठाता है और उसका चेहरा देखता है। वहां खड़े सभी लोग उसका चेहरा देख रहे थे। हाय हाय, tawaif के कदम वो भी इस मंदिर जैसे घर में पड़े हैं। राम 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 राम, ऐसी भी क्या मजबूरी थी गोविंद भाई साहब की जो इस tawaif को नाच गाने के लिए बुला लिया।
तुम?
तारा हर्ष को देख हैरान थी। तारा कुछ बोल पाती कि तभी रेखा उसका हाथ पकड़कर उसे दूर करती है। बेटा, तू इससे दूर ही रह, मत छू इसे। हे जी, मेहमानों को भी भेज दीजिए, घर की बात घर में ही रहे तो अच्छा है। और सब मेहमान भेज दिए जाते हैं।
आखिर इस घर में हो क्या रहा है? और ये tawaif tawaif क्या लगा रखा था इन बेवकूफों ने? अब कोई कुछ बोलेगा भी या नहीं?
तेरे बाबा उठाकर लाए हैं एक tawaif को इस घर में। ये है tawaif, माला हवेली की tawaif तारा, तू ही पूछ इनसे। हर्ष ये सुनकर हैरान हो जाता है। वह तारा की ओर बस देखता हुआ जा रहा था। उधर तारा को पहली बार tawaif शब्द गाली की तरह चुभ रहा था। tawaif tawaif tawaif, हाँ हूं मैं एक tawaif, नाचती भी हूँ, गाती भी हूँ, रात में लोगों की भीड़ भी बुलाती हूँ। तो मुझे tawaif बनाया किसने? इन मर्दों की भूख ने। ये जो मर्द अपनी पत्नी का आंचल छोड़कर दूसरी औरत के पल्लू में जाकर छिपते हैं, वो बनाते हैं हमें tawaif. आज खुद से पूछना पड़ रहा है कि क्या tawaif होना इतना भी बुरा है? जो ये सब लोग जिनसे मैं कभी मिली नहीं, जानती तक नहीं, सब मुझसे घृणा से देख रहे थे।
और क्या, tawaif होना बुरा ही तो है। शरीफ घर की लड़कियां ये सब काम नहीं करती।
अच्छा रंजीत बाबू, और शरीफ घर के मर्द कोठे के चारों ओर मंडराते रहे, वो चलेगा, पर वो मर्द है ना, उनकी तो बस जेब करती है। अरे हम औरतों का तो बदन करता है बदन। अपनी पेट की भूख को शांत करने के लिए हम तवायफे हर रात कितना जलती है, तुम सबको क्या अंदाजा। पर आप तो जानते होंगे ना रंजीत बाबू, आपका तो आना जाना लगा ही रहता है माला की हवेली में। रेखा और हर्ष रंजीत को घूर कर देखते हैं।
ये ये आप लोग मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? भाई साहब से पूछिए, आखिर tawaif को यहाँ उठाकर क्यों लाए हैं?
अब तो चुप्पी तोड़िए जी, ऐसी क्या मजबूरी थी जो घर में मेरी सौत ले आए हैं, वो भी tawaif.
हाँ हाँ हाँ, ले आया घर में tawaif, क्योंकि इसने मुझे मजबूर कर दिया था। इन लड़कियों ने पैसे ऐंठने का धंधा कर लिया है। मैं तो अच्छा भला उस ओर से जा रहा था कि उस माला ने मुझसे पैसे लेने के लिए इसको मेरे गले में डाल दिया और कहने लगी, अगर ऐसा नहीं किया तो पुलिस में ले जाकर कहेगी कि मैंने इसके साथ कैसे कैसे गलत काम किए हैं। <laughs> बताओ मैं क्या करता।
मैं क्या करता रेखा, हर्ष, मैं क्या करता? मुझे मेरा स्वर्ग सा घर बचाने के लिए ये बात माननी पड़ी। सोचा इस मंदिर की चौखट पर पाँव रखेगी तो उस घटिया ज़िंदगी को बाहर ही छोड़ देगी। मगर एक तवायफ अपनी जात कभी नहीं भूलेगी, कभी नहीं। बस बाबा, बस। अगर यही बात है और इस तारा को यही रहना है तो ये रहेगी, यही रहेगी। मगर अब इस घर में तवायफ शब्द कोई नहीं बोलेगा, कोई भी नहीं। तो भैया मैं तारा को क्या बुलाऊं, छोटी भाभी या फिर?
गोविंद रंजीत की ओर घूर कर देखता है। तारा रोती हुई कमरे में चली जाती है और उधर चालाक गोविंद अपनी चाल चल ही चुका था। तारा को खुद से सोने के पिंजरे में कैद कर ये जताने लगा कि तारा ने उसे फंसाया है। रेखा उदास होकर गोविंद को गले लगाती है। मैं तो डर ही गई थी। दुनिया चाहे जो भी बोले, आप मेरे लिए देवता हैं और रहेंगे। बस उस लड़की से थोड़ा दूर रहना है। मैंने सुना है कि कैसी लड़कियाँ अपने रूप रंग से डोरे डालकर आदमियों को वश में कर लेती हैं। और गोविंद जैसा शिकारी सियार चुपचाप बेदाग इस मुसीबत से निकल चुका था। तारा अपने कमरे में आकर खूब हंसती है। <laughs> वाह वाह रे तेरी बनाई हुई रीत भगवान। औरत शादी करके मर्द के साथ रह लेती है तो वह इतनी अंधी हो जाती है कि यह देख ही नहीं पाती कि उसका मर्द बाहर तेरी सौत बना रहा है। औरत होकर औरत को नहीं समझने वाली दुनिया कितनी सुंदर है तारा, ये कितनी सुंदर है। <laughs> तारा सो जाती है। आज जमाने बाद कहीं ना कहीं रात में उसे बिस्तर पर आराम से सोने का मौका मिला था। आज उसे कोई नहीं नोच रहा था। आज कोई भी दरवाजे पर आकर उसका सौदा नहीं कर रहा था। मगर आखिर कब तक? तारा के कमरे का दरवाज़ा खुलता है और आहिस्ता से कोई अंदर आता है। वह तारा को सोते हुए देख रहा था। अचानक वह तारा के ऊपर झपट पड़ता है और उसका मुँह दबा देता है। <laughs> मत करो, आज मत छो मुझे, मैं बस थोड़ी देर सोना चाहती हूँ। और तभी वह कमरे की रोशनी जला देता है। वह गोविंद नहीं, हर्ष था। हर्ष और तारा एक दूसरे को देखते हैं, पर तारा की आँखों में हया भरी हुई थी।
तारा, ये सब आखिर तुमने मेरा इंतज़ार क्यों नहीं किया? और ये तवायफ, ये सौदा, ये ब्लैकमेलिंग, ये सब आखिर क्या है?
तारा कुछ नहीं बोलती है, मगर हर्ष तारा का चेहरा उठाकर अपनी ओर करता है। ये तब की बात है जब आलीशान हवेली की खिड़की से तारा आसमान को छूने का ख्वाब देखने लगी थी। तारा क्या कर रही है? आदमी लोगों का जमावड़ा शुरू हो गया है, अब जल्दी से चल, सबसे ऊँचा दाम तो तुझ पर ही लगेगा। खजरी रुक, वहाँ क्या है? उस और जहाँ आसमान जमी को छूता हुआ नज़र आ रहा है, मुझे वहाँ जाना है कजरी। तेरा दिमाग खराब हो गया है तारा, माला ताई हमें चौखट पार नहीं करने देती और तू गगन छूने निकलेगी, झल्ली कहीं की। हाँ, चल अब।
मगर तारा के इरादे तारा के सपनों से भी मजबूत थे। उस दिन भी तारा की सबसे ज्यादा बोली लगी। जितने मोटे पैसे उतना ही मोटा वो आदमी भी था, जिसकी उम्र शायद पचास से ऊपर थी। मगर तवायफों को चुनाव करने की कहाँ इजाजत होती है। चुनाव तो ये मर्द करते हैं। ये सुंदर है, ये कम सुंदर है, ये मोटी है, ये नाटी है, रंग में काली है, गोरी नहीं है। इसी सब चीजों का दाम लगता था, जिसमें तारा सबसे खूबसूरत और पसंदीदा थी। तारा उस मोटे सेठ के साथ कमरे में चली जाती है। रात को तारा उठती है तो सेठ उसके आधे बिस्तर पर फैला पड़ा था। वह उठकर खिड़की के पास जाती है और फिर से आसमान निहारने लगती है। कजरी के दरवाजे पर खटखट होती है। वह हड़बड़ाई सी उठती है और दरवाजा खोलती है तो दरवाजे पर तारा चेहरा ढके खड़ी थी। ये सब क्या है? चल कजरी, आज हमारे नीले गगन को छूने की बारी है। कजरी उसे मना करती है, मगर तारा जिद करके उसे ले चलती है और दोनों शहर दूर वादियों में पहुंच जाते हैं। सच में ऐसा ही लग रहा था जैसे पहाड़ आसमान को चूम रहा हो। <laughs> कजरी तू भी झूम ले इस खुली हवा में, इस हवा को महसूस कर। यहाँ कोई सौदेबाजी नहीं होगी। काश हर tawaif इतनी बेखौफ होकर बाजार में भी चल सके। तारा और कजरी चले जाते हैं, मगर वहां कोई और भी था जो इन्हें दूर से देख रहा था। हर्ष दूरबीन से तारा को झूमता देखता है और बस देखता ही रह जाता है।
यार भाई सुन, इस मौसम में यहाँ वादियों में कोई परी वगैरह भी आती है क्या?
अगले दिन भी तारा वहीं लौट आती है, मगर आज वो अकेली थी। सुबह ठीक से हुई भी नहीं थी। सूरज उगने को था। अभी तारा को ऐसा लगा जैसे उसे कोई छू रहा हो। वह घबरा कर चीखती है, क, क, कौन कौन है? और हर झट से उसका मुंह बंद कर देता है।
चिल्लाओ नहीं और हिलना मत, तुम्हारी पीठ पर सांप चल रहा है।
तारा ये सुनते ही और घबरा उठती है। हर्ष सांप को लकड़ी से फटकार कर भगा देता है। हाँ, शुक्रिया, आपका बहुत शुक्रिया, मेरी तो सांस ही अटक गई थी।
हाँ देखा मैंने। चलो एक चीज तो पता चल ही गई कि आपको भी डर लगता है, यानी कि आप कोई परी या भूत वगैरह तो नहीं है।
क्या बोले? अरे मैं एक जिंदा लड़की हूँ जनाब, पर कहीं आप दुष्ट आत्मा तो नहीं? अगर ऐसा है तो नहीं, प्लीज भगवान के लिए मुझे छोड़ देना।
<laughs> वो इस वीराने में कोई रहता नहीं है ना, इसीलिए। और मैं तो यहाँ मेरे दोस्तों के साथ आया था, और आप यहाँ?
आसमान को चूमते हुए देखने आई थी।
क्या कहा?
जी नहीं, वो मैं यहाँ नहीं रहती हूँ, मैं तो माला की हवेली है ना।
क्या माला की हवेली?
हर्ष के चेहरे की उड़ती रंगत देखकर तारा थोड़ा घबरा गई और उसे सच कहने की हिम्मत नहीं हुई। हाँ, वो माला की हवेली के पास जो कॉलोनी है उसके ठीक पीछे मेरा घर है।
ओह अच्छा, मैं तो डर ही गया था कि माला की हवेली में आप जैसी लड़की, क्योंकि वो तो tawaif खाना है ना।
मेरी जैसी मतलब क्या वो तवायफे भी लड़कियां नहीं है या हर लड़की उन तवायफों जैसी नहीं है?
नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था। वो बचपन से ही हमें कभी माला की हवेली की ओर जाने नहीं दिया गया। और मेरे बाबा तो ऐसे हैं कि बाबा अगर tawaif शब्द कहीं सुन भी लें तो कान में गंगा जल डालते हैं, और माँ अगर tawaif कह दे तो गंगा जल पी लेती हैं।
तारा मुस्कुराकर बिन कुछ बोले वहां से चली जाती है। वह कमरे के आईने के सामने खड़े होकर खुद को निहारती है। वही आंख, वही नाक, वही कान, मुंह, हाथ, वैसी ही चमड़ी है। सब वैसा ही है तो जो भगवान ने बाकी लड़कियों में बनाया है तो हमें ही हमेशा गंदी नजरों से क्यों देखा जाता है? अगले दिन भी तारा वहां जाती है, मगर आज हर्ष पहले ही बैठा हुआ था। हर्ष को बैठा देखकर तारा पलटकर जाने लगती है।
हे सुनो, कल मैं बस तुम्हारे बारे में सोचता रहा और मुझे लगा कि मैंने लड़कियों की डिसरेस्पेक्ट की है। I am sorry.
हम्म, कोई नहीं।
<laughs> वैसे तुम्हारा नाम क्या है? मैं हर्ष हूं।
वो देख रहे हो, चांद के ठीक बगल में चमकीली चीज, वही हूं मैं।
तारा, वाओ तारा, तुम कितनी फिल्मी हो।
काश सब कुछ ही फिल्मी होता। फिल्मों में तो लड़के को tawaif से भी इश्क हो जाता है। सुना है मर्द अगर मोहब्बत कर ले तो tawaif के लिए भी लड़ जाता है। तारा की बात सुन हर्ष उसको देखता ही रह जाता है। आज तक ऐसी बातें करने वाली लड़की उसने पहले कहीं नहीं देखी थी। मगर जब हर्ष तारा का सच जानेगा तो क्या वह फिर भी उसे अपनाएगा या नहीं? जानने के लिए देखिए tawaif तारा की व्यथा, केवल लव स्टोरी पर। Thanks for watching.